Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए एक paragraph लेके आई हूँ, इसको हम रीड करेंगे, साथ ही सीखेंगे अच्छे वर्ड मीनिंग्स और सेंटेंस स्ट्रक्चर। मैं आपको Grammar रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट होगा वो भी साथ साथ समझाऊँगी। तो वीडियो आपके लिए ओवरऑल हेल्पफुल रहेगा। पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो ये है topic journey by train, journey यात्रा, रेल से यात्रा या ट्रेन से यात्रा। आइए शुरू करते हैं अब। Train is the most convenient means of transport. Train rail है, इज है द मोस्ट कन्वीनियंट। तो कन्वीनियंट का मतलब होता है सुविधाजनक, आराम से जिसमें हम यात्रा कर सकते हैं, सुविधा होती है हमको, convenient. Means of transport means यातायात का साधन। टू विजिट जाने के लिए, विजिट करने के लिए, अ हिल स्टेशन कोई भी पहाड़ी इलाका। तो पूरी लाइन का मतलब है train is the most convenient means of transport to visit a hill station. Train hill station पहाड़ी इलाकों में जाने के लिए यातायात का सबसे सुविधाजनक साधन है। जैसे हम बस से भी जा सकते हैं, लेकिन उससे भी कन्वीनियंट, उससे भी सुविधाजनक क्या रहता है अगर हम ट्रेन से यात्रा करते हैं हिल स्टेशन के लिए, पहाड़ी इलाकों के लिए। When the plains of North India were facing a scorching heat. अब इसमें बात बताई गई है जो paragraph लिख रहा है, अब वो बता रहा है किस तरीके से, किस हालात में उसको कन्वी कब जाना पड़ा, रेल में यात्रा करने का उसको कब सौभाग्य मिला। व्हेन जब, plains of North India, plains मतलब मैदानी इलाके, तो हिल्स हो गया पहाड़ी, प्लेन्स हो गया मैदानी इलाके, नॉर्थ इंडिया उत्तर भारत, वर फेसिंग सामना कर रहे थे, अ स्कॉर्चिंग हीट, स्कॉर्चिंग का मतलब होता है भीषण गर्मी, झुलसाने वाली गर्मी जो कि बिल्कुल हमारी स्किन को जला दे, तो भीषण गर्मी को बोलते हैं स्कॉर्चिंग। हीट है गर्मी। I decided to cool myself in Shimla, मैंने फैसला किया, डिसाइडेड फैसला किया, टू कूल माई सेल्फ खुद को ठंडा रखने का, इन शिमला, शिमला जाकर। तो कहने का मतलब है कि जब इतनी गर्मी हो रही थी मैदानी इलाकों में, उत्तरी भारत में, तो मैंने फैसला किया कि मैं शिमला जाऊँगा और वहां की ठंडक में मजे करूंगा। अब देखिए ये जो स्ट्रक्चर है वर फेसिंग, ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की पहचान है वॉज वर के साथ। जब फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब में आईएनजी लगता है तो वो पहचान होती है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की, पास्ट में कोई एक्टिविटी चल रही हो। और जो हमने फर्स्ट सेंटेंस पढ़ा था वो है, क्योंकि इज लगा हुआ है तो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सेंटेंस। अब यहाँ से पढ़ते हैं आगे। फॉर्चुनेटली मीन्स सौभाग्य से, किस्मत से, फॉर्चुनेट वर्ड से बना है कि किस्मत से। I had a comfortable seat near the window. सौभाग्य से, आई हैड मीन्स मेरे पास थी, कंफर्टेबल आरामदायक सीट, नियर द विंडो खिड़की के पास।
यहाँ पे देखिए फॉर्चुनेटली जो है वो एडवर्ब है, फॉर्चुनेटली किस्मत से, और जो कंफर्टेबल सीट, सीट यहाँ पे नाउन है, नेमिंग वर्ड है ये, नाउन को डिस्क्राइब करने वाले वर्ड्स होते हैं एडजेक्टिव। कंफर्टेबल यहाँ पे एडजेक्टिव है कि मेरे पास एक आरामदायक सीट थी नियर द विंडो, खिड़की के पास। अब अगर यात्रा करते टाइम हमको खिड़की के पास वाली सीट मिल जाए तो हम सचमुच अपने आप को किस्मत वाले समझते हैं। I kept the shutters open, तो मैंने रखे, कीप का पास्ट टेंस है केप्ट, मैंने रखे शटर्स, जो उसकी खिड़कियों में ऊपर नीचे करने वाले शटर्स होते हैं, और ओपन है कि खुले, मैंने शटर्स खुले रखे टू इंजॉय, आनंद उठाने के लिए, the fascinating scenes outside, fascinating, fascinate करने वाले, आकर्षक, और सीन हो गए नज़ारे या दृश्य आउटसाइड बाहर। तो मैंने अपनी खिड़की के जो शटर्स थे वो खुले रखे ताकि मैं बाहर के नज़ारों का आनंद उठा सकूँ। It is one of the oldest rail routes in India. अब जिस रेल रूट में हम यात्रा कर रहे थे जो शिमला तक जाने के लिए, वो है, उसके लिए हमने इट यूज किया हुआ है प्रोनाउन है, one of the oldest rail routes. जो भी इंडिया में, भारत में रेल के रूट्स हैं उसमें से सबसे पुराने रेल रूट में से वो एक रूट है। ठीक है, तो एक रूट की बात कर रहे हैं कि ये वाला जो एक रूट है वो बहुत सारे रेल रूट जो बहुत पुराने हैं इंडिया में उनमें से एक है। As the train move towards Dharampur, as जैसे ही, जैसे ही ट्रेन मूव्ड आगे बढ़ी हमारी ट्रेन या पहुँची, टूवर्ड्स होता है की ओर, धर्मपुर, जैसे ही हमारी ट्रेन धर्मपुर की ओर बढ़ी, आगे बढ़ी, नियर कसौली, जो कि कसौली के पास है, धर्मपुर के लिए बताया गया जो कि कसौली के पास है। द लैंडस्केप चेंज्ड, लैंडस्केप मतलब नज़ारा, जो बाहर प्रकृति का नज़ारा था वो बिल्कुल ही बदल गया। चेंज का पास्ट टेंस हो गया चेंज्ड, बिल्कुल बदल गया। तो किस तरीके का नज़ारा बदल गया? Instead, instead of low hills, low hills मतलब निचली पहाड़ियाँ जिनकी हाइट ज्यादा नहीं है, तो लो हिल्स होती है एक तो, और एक होती है हाई हिल्स, हाई मतलब ऊँची। तो यहाँ पर है कि इंस्टेड मीन्स के बजाय या के बदले, इंस्टेड ऑफ लो हिल्स, निचली पहाड़ियों के बदले, I could see high mountain ranges, I could see मैं देख सकता था, हाई माउंटेन रेंजेस, और माउंटेन रेंजेस हो गए पर्वत की श्रृंखला, एक के बाद एक पहाड़, और वो भी बहुत ऊँचे। Of the mighty Himalayas, mighty means ताकतवर, हिमालयाज, माइटी वर्ड जो है एडजेक्टिव है जो कि हिमालयाज को, हिमालय पर्वत को डिस्क्राइब कर रहा है कि जो माइटी हिमालयाज, हिमालय पर्वत के ऊँचे ऊँचे पहाड़ थे वो मैं अब देख सकता था।
Even the flora and fauna went on changing. तो अब यहाँ है इवन मीन्स यहाँ तक कि, फ्लोरा होता है वनस्पतियां, पेड़ पौधे, और फौना होता है जीव जंतु, एनिमल्स वगैरह, ठीक है। तो इवन यहाँ तक कि फ्लोरा एंड फौना, वनस्पतियां और जीव जंतु वेंट ऑन चेंजिंग, ये भी बदलते गए। गो का पास्ट टेंस हो गया वेंट। तो न केवल नज़ारे बदल रहे हैं, लेकिन जगह जगह जैसे कि हिल्स में अलग पेड़ पौधे पाए जाते हैं, अलग अलग टाइप के जानवर पाए जाते हैं, तो वो भी बदलते हुए मुझे दिखाई दिए। अब कौन से पेड़ उसको दिखाई दिए? पाइन्स एंड देवदार्स, ठीक है। पाइन मतलब चीड़ के पेड़ और देवदार के पेड़। Took the place of conventional trees, took the place उन्होंने जगह ले ली, टेक का पास्ट टेंस हो गया टुक, उन्होंने जगह ले ली। कन्वेंशनल ट्रीज जो परंपरागत, कन्वेंशनल मतलब कि ज्यादातर जो प्लेन्स में पेड़ दिखाई देते हैं उनकी जगह ले ली अब पाइन चीड़ के पेड़ों ने और देवदार के पेड़ों ने। Of the foot hills, foot hills मतलब पहाड़ियों के तले में जो भी पेड़ पौधे पाए जाते हैं तो उनकी जगह क्या ले ली पाइन और देवदार के पेड़ों ने। अब फुट हिल्स को तलहटी भी बोलते हैं, मतलब हिल्स जहां पे खत्म हो गई वहां पे foot hills. The train moved on only a little faster than, अब ट्रेन जो हमारी ट्रेन की स्पीड थी तो वो चल रही थी ओनली अ लिटिल फास्टर मतलब बस थोड़ी और तेज, देन, देन का हम कंपैरिजन जब करते हैं तो हम T H A N than use करते हैं। थोड़ा सा फास्ट चल रही थी देन द प्रोवर्बियल स्पीड। अब प्रोवर्बियल प्रोवर्ब से बना है कि कहावत में जैसे बोला जाता है या कहा जाता है स्पीड ऑफ अ स्नेल। अब स्नेल एक क्रॉल करता हुआ मतलब रेंगता हुआ इंसेक्ट होता है, घींगा बोलते हैं इसको। तो घींगे की स्पीड के बराबर, जैसे भी कोई स्लो काम करता है तो हम उसको बोलते हैं कि तुम स्नेल की स्पीड से क्यों काम कर रहे हो, तो वही बोला गया है कि अब हमारी ट्रेन की स्पीड कैसी हो गई थी, बस थोड़ी ही तेज थी स्नेल की स्पीड के मुकाबले, ठीक है। तो हमारे मतलब जैसे कहने का मतलब है कि बहुत ही स्लो हो गई थी अब ट्रेन की speed. The most thrilling experience, most मतलब सबसे ज्यादा, तो ये सुपरलेटिव डिग्री है। मच मोर मोस्ट, मोस्ट जो है हमारी सुपरलेटिव डिग्री है, उसके आगे हम हमेशा द का यूज करते हैं। द मोस्ट थ्रिलिंग, थ्रिलिंग मतलब रोमांचकारी, एक्सपीरियंस अनुभव। तो सबसे रोमांचकारी अनुभव दैट आई हैड जो मुझे मिला was when the train passed through a series of tunnels. तो सबसे रोमांचकारी मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे जो अनुभव वो था जब हमारी ट्रेन होकर गुजरी, पास्ड थ्रू होकर गुजरी a series of tunnels. Tunnels का मतलब होता है सुरंग, और सीरीज हो गया बहुत सारी श्रृंखला, उनकी चेन। तो बहुत सारी सुरंगों से होकर जब हमारी ट्रेन गुजरी तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरे लिए वो सबसे रोमांचकारी अनुभव था। बिग एंड स्मॉल, और वो टनल्स कैसी थी, कुछ बिग बड़ी थी और कुछ छोटी थी, स्मॉल।
तो ये मुझे सबसे अच्छा लगा। I kept my Kodak camera ready तो मैंने अपना कैमरा, ये नाम है उसका ब्रांड का, कोडैक कैमरा, रेडी रखा, तैयार रखा टू कैप्चर, कैद करने के लिए द ब्यूटी ऑफ़ नेचर, प्रकृति की सुंदरता को कैद करने के लिए अपना कैमरा मैंने बिल्कुल रेडी रखा इन इट्स प्रिस्टीन प्योरिटी। तो प्योरिटी मीन्स पवित्रता और प्रिस्टीन मतलब शुद्ध, निर्मल। दैट मीन्स मेरा कैमरा बिल्कुल ऑन द स्पॉट रेडी था कि जैसे मुझे अच्छे से नज़ारे देखने के लिए मिले तो मैं उसको उसी वक्त कैद कर सकूँ कैमरे में। द टेरेस फार्मिंग, तो टेरेस फार्मिंग यहाँ पे मतलब है जैसे कि पहाड़ों में सीढ़ी नुमा खेत होते हैं, सीढ़ी की तरह दिखते हैं, उसको ही बोलते हैं टेरेस फार्मिंग। तो वो वाली खेती, हिल्स एंड वैलीज, हिल्स मतलब पहाड़ियाँ और वैलीज है घाटियाँ, केप्ट मी स्पेल बाउंड। अलग अलग चीजों की बात करी हुई है। टेरेस फार्मिंग एक तो है सीढ़ी नुमा जो खेती की जाती है पहाड़ियों में, हिल्स एंड वैलीज पहाड़ियाँ और घाटियाँ, उन चीजों ने मुझे मंत्रमुग्ध करके रखा। स्पेल बाउंड मंत्रमुग्ध करके रखना मतलब पूरा खो जाना उनकी सुंदरता में। बाय देयर वास्टनेस उनकी विशालता से, और ग्रैंजर, तो ग्रैंजर होता है भव्यता, बहुत ही भव्य सुंदर दिखाई दे रही थी, और वास्ट बहुत ही विशाल फैली हुई चारों ओर। तो इन सबने तो बिल्कुल मेरा दिल जीत लिया, मुझे मंत्रमुग्ध करके रख दिया। एट लास्ट अंत में, the Scotland of India, the summer capital of British India, Shimla came. तो यहाँ पे कहा गया है कि शिमला आ गया, केम मतलब आ गया, कम का पास्ट टेंस है आ गया, जो कि कहलाया जाता है स्कॉटलैंड ऑफ इंडिया, भारत का स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड एक बहुत ही सुंदर जगह है, तो उसका कंपैरिजन किया गया है कि वो वाली जगह इंडिया में अगर आपको स्कॉटलैंड देखना है तो वो क्या है, शिमला है। At last the Scotland of India. और दूसरी चीज कही गई है summer capital of British India, ग्रीष्मकाल मतलब कि समर में, गर्मियों में जो राजधानी होती थी ब्रिटिश इंडिया की, तो वो क्या है, शिमला, वो आ गया। And the train reached its destination, और जो हमारी रेल थी, ट्रेन थी, रीच्ड पहुँच गई इट्स डेस्टिनेशन अपने गंतव्य स्थान पर। डेस्टिनेशन का मतलब होता है गंतव्य स्थान, जहाँ उसका लास्ट स्टॉप था पहुँचने का, वो था डेस्टिनेशन, गंतव्य स्थान पर वो पहुँच गई। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा paragraph journey by train. I hope आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट्स लिखकर बताना कैसा लगा। Thank you for watching. अगले वीडियो में मिलते हैं।